KRA and KPI क्या होता है? क्यों 50% of the business targets या business goals achieve ही नहीं हो पाते because of wrong KRA and KPI और no KRA और KPI My name is Siyar Rishabh Bothra and I'm a business compliance and process consultant आज इस वीडियो में हम जानेंगे What is KRI? What is KPI? Difference between KRA and KPI Examples of KRA and KPI What is smart KPI? आप अगर business owner हैं, entrepreneur हैं या कोई industry में काम कर रहे हैं या कोई फिर department में काम कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत important हो सकता है Stay tuned to this video till end KRA और KPI को मैं एक आसां शब्दों में समझाना चाहता हूं एक छोटा परिवार है जिसके तीन मेंबर है एक husband, एक wife और उनका बच्चा उन्होंने अपनी परिवार के लिए कुछ financial goals set किये हैं Financial goals में ये set किया है कि उनको एक साल के अंदर 6 लाक रुपे बचाने हैं ताकि वो एक नई कार ले सके उनकी हर महिने की income दो लाक रुपे महिना है उन्होंने सोचा अगर हम हर महिने 25 परशन सेव कर लें यानकी 50,000 रुपे हर महिने सेव करें तो साल के end में उनके पर 6 लाक रुपे हो जाएंगे और वो इक नई कार ले सकेंगे तो देखिए उन्होंने किस तरीके से सेविंग की, जनवरी महिने में 25 परशन सेव किया याने की 50,000 रुपे, फरवरी महिने में 26 परशन सेव किया याने की 52,000 रुपे, मही महिने में 21 परशन सेव किया, एप्रेल में 29 परशन्ट, मही में 35 परशन्ट, जून में 23 परशन्ट, जुलाई में 21%, August में 25%, September 27%, October में 31%, November में 25% सेव किया, December में 24% ऐसे करते करते उन्होंने पुरे साल में around income का 26% याने की 6,24,000 रुपे सेव कर लिए इस पुरे टेबल से ये पता लगाया जा सकता है कि उनका सेविंग गोल क्या है उनका सेविंग का तरीका कैसे रहा, इस रेट से उन्होंने सेविंग करी और हर महीने कितनी सेविंग करी ये फैमिली ने 6,000,000 रुपे की गोल सेटिंग की, जिसको हम technical terms में कहते हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए हर महीने अगर 25% की सेविंग करें ताकि गोल अचीव हो जाए उस सेविंग रेट को हम KPI कहते हैं So what is KRA? KRA का मतलब है key result area KRA किसी भी department या employee के गोल को कहते है KRA will vary from one profile to another profile or from one organization to another organization KRA will not be same for all the employees or for all the organization And what is KPI? KPI का मतलब है key performance indicator KPI is a measurable value that says how effectively a company is achieving its business objectives KPI एक measurable indicator है जैसे हम कभी किसी भी employee को performance असानी से measure out कर सके जो family का हमने example लिया उस table से हमें ये पता चलता है कि family की economic condition कैसी है Saving rate से ये पता चलता है कि वो अपनी target की तरफ move कर रहे हैं कि नहीं move कर Saving rate क्योंकि सबको दिखाई दे रहा है इसलिए सबको family members को communicate भी हो रहा है इस family ने जो goal बनाया कि year end में उनको 6 lakh रुपे save करने इसलिए जो यहाँ पर saving rate रखा गया है वो इस तरह का रखा गया है कि उस rate पर रखने से वो goal achieve कर सकेंगे Saving rate को हर महिने review किया जाता है ताकि वो check कर सके कि उनकी saving की performance कैसी है और क्या वो goal achieve कर सकेंगे के नहीं कर सकेंगे देखे कोई भी company सबसे पहले क्या करती है सबसे पहले अपना business setup करती है और उस business को चलने के लिए एक business plan बनाती है और उस business plan को execute करने के लिए वो targets fix करती है और उन targets को achieve करने के लिए अपने organization में department wise सभी को responsibility distribute कर देती है जिसको हम KRA कहते हैं और जो department की responsibility दी गई है उसके performance को measure किया जाता है उसी performance measurement को key performance indicator याने की KPI कहा जाता है KPI से हमें पता लगता है कि कौन सा department ज़्यादा perform कर रहा है कौन सा कम perform कर रहा है कौन सा no perform कर रहा है मतलब कोई भी performance नहीं है उस department की अब आते हैं what are the major differences between KRA and KPI KRA focus करता है key activities and key responsibility of any department और an employee पर KPI एक tracking system है जो हमने किसी भी department या employee को जो responsibility दी है उसका performance measure करता है KRA are the basic responsibility of an employee or department which they are supposed to perform and KPI are the tracking techniques to see how well the KRA are being performed KRA qualitative nature का होता है और KPI quantitative nature का होता है KRA कोई भी काम के scope of work को outline करता है और KPI track करता है कि जो scope of work बनाया है वो कैसा perform कर रहा है अब KRA और KPI किसी example के जरिये समझते हैं एक sales manager का KRA क्या हो सकता है sales को बढ़ाना, increasing revenue और KPI क्या हो सकता है उस increasing revenue को measure करने के लिए सबसे पहले आप बना सकते हो sales cycle length sales cycle length का मतलब होता है कि कोई भी lead आपके पास आती है उस lead को prospect मिलता है आपको और उस lead से आप close करते हो deal उसमें कितना time लगता है जितना छोटा sales cycle length उतनी ज़्यादा revenue आप नीचे दिये गए formula से भी यह निकाल सकते है sales cycle length is equal to length of all the deals by the day divided by total number of deals दूसरा KPI आप बना सकते हो sales conversion rate this KPI analyzes your sales team ability to convert that lead into customer आपके पास जो lead आई उसमें से कितने customer बन गए conversion rate का formula आप लिख सकते है total number of sales divided by total number of qualified leads multiplied by 100 यह formula से आप sales conversion rate निकाल सकते है दीसरा KPI आप बना सकते हो customer retention rate इसका मतलब इतने customers आपके साथ काम करके किसी दूसरे के पास shift नहीं हो रहे इससे यह होता है कि हमको repetitive sales मिलती है to determine your number of customer retention rate you need to know the number of customers at the start of the period the number of customers at the end of the period and the number of new customers getting during that time उसका formula आप देख सकते हो customer retention rate is equal to E minus N divided by S into 100 इस customer retention rate से आप जो हमने क्यारे बनाया है sales employees का जो की increase in revenue है इन तीन KPIs के थूँ आप वो performance measure कर सकते हो hope आपको क्यारे और KPI के बीच का अंतर समझ आ गया हो अब समझते हैं कि एक smart KPI क्या होता है किसी भी organization में अगर आप KPI बना रहे हो तो वो smart KPI होना चाहिए smart का मतलब है कि दिखने में अच्छा नहीं smart का मतलब होता है S for specific, M for measurable, A for achievable, R for realistic and T for time bound तो सबसे पहले समझते हैं S for specific इसका मतलब है किसी भी department या employee को कोई भी target देते हैं तो वो specific होना चाहिए example की तोर पर समझते हैं कि अगर हमने production head को बोला है कि production अच्छी आनी चाहिए तो यह specific नहीं है आपको यह बताना पड़ेगा कि कितना production आना चाहिए कितना waste acceptable है कितने defects आ सकते हैं तो आपको specific होना पड़ेगा दूसरा point है M for measurable इसका मतलब होता है कि जब भी कोई आप KPI बना रहे हो या कोई target दे रहे हो तो वो measurable होना चाहिए example की तौर पर आप बोल सकते है HR department का अगर KPI बना रहे हो तो number of employee absenteeism target से ज़ादा है या कम है जो employee छोड़ के जा रहे हैं और नई induct हुए हैं क्या वो target से कम है या ज़ादा है तो यह सब measurable होना चाहिए दीसरा point है A for achievable achievable का मतलब है की कोई भी हम goal या target दे रहे हैं वो achieve करने योग यह है की नहीं for example अगर हम साल का 10 करोड की sale कर रहे हैं और हम target बनाते हैं कि 200 करोड की sale करेंगे तो यह goal achievable ही नहीं है तो ऐसा goal मत बनाओ जो achievable नहीं हो अब 10 करोड का sale कर रहे हो और आप target बना सकते हैं achievable होना चाहिए 4th point है R for realistic realistic का मतलब है जो भी goal या target देते हैं वो हावा में बात करने वाली बात नहीं होनी चाहिए वो actual में होनी चाहिए जिसको हम achieve कर सकें for example की तोर पर कहूं कि आप आस्मान से तारे तोड के ले आएं तो यह चीज achievable ही नहीं है और 5th point है T for time bound कोई भी goal या target जब आप बनाते हैं तो वो time frame या time bound होना चाहिए वो activity time में complete होना चाहिए नहीं तो goal कभी भी achieve नहीं हो सकता इसलिए कभी भी कोई भी goal या target या KRA दीजिए तो smart KPI के रूप में होना चाहिए जो की specific, measurable, achievable, realistic and time bound हो किसी भी organization में KRA और KPI बनाने की कितनी जरूरत है आपको इस वीडियो में समझ आ गई होगी If you need any help in setting up of your KRAs and KPIs of your organization then you can fill up the Google form given in the description box or you can call in the below mentioned phone number Our team will reach out to you आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी channel को subscribe करना मत भूलिएगा और subscribe करते वक्त bell icon जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको latest video का notification मिल जाए Thank you, signing off See you in my next video